Hello everyone, welcome to engineer study circle. एक बार मैं फिर से आपका स्वागत करती हूँ। मैं हूँ नेहा निषाद और आज हम लोग पढ़ेंगे सामान्य हिंदी में संज्ञा से अव्यय तक। संज्ञा से अव्यय तक मीन्स संज्ञा से लेकर अव्यय तक बीच में जितने भी आपके आते होंगे सारे हम लोग पढ़ लेंगे। इसमें एक ही टॉपिक में, एक ही चैप्टर में पूरा क्लियर करेंगे, क्योंकि जैसे आपको पता है कि आपका सिर्फ और सिर्फ टेन डेज़ आपका बाकी है एग्ज़ाम में, नाइनटीन डेज़ आपको है, नाइनटीन डेज को आपकी एग्ज़ाम है। तो उसके लिए क्या करते हैं, फटाफट स्टार्ट करते हैं और एक ही video में पूरा अच्छे से डिटेल से जानते हैं। तो अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं और आपने इसके बाकी वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप वन से सेवन क्लास तक के और भी वीडियोस इसी में पड़े हैं। इस चैनल में आप जाके प्लेलिस्ट में सर्च करेंगे तो वहाँ से आपको हिंदी के लिए सारे सामान्य हिंदी के जितने भी टॉपिक आपके UPSSSC JE exam और UPPCL के जितने भी एग्ज़ाम आने वाले हैं उन सब के लिए ये क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा। तो और बाकी मैं इसका क्या कर दूँगी, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक सेंड कर दूँ, वो लिख दूँगी, वहाँ से आप क्या करोगे, वहाँ से भी आप जाके देख सकते हो। हमारा टेलीग्राम भी है, चैनल है, उसको आप जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। तो डेली जो नाइन पी एम का वहाँ पे एम सी क्यू होता है उसके लिए भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक। हमारा टॉपिक है इसमें सबसे पहले शब्द और पद। हम लोग इस इसमें क्या पढ़ेंगे, शब्द और पद के बारे में पढ़ते हैं। तो डिटेल से जानते हैं। जब शब्द स्वतंत्र रूप से प्रयुक्त होता है और वाक्य के बाहर होता है तो यह शब्द होता है। इट मीन्स क्या है, जब हम इसको स्वतंत्र रूप से प्रयोग करते हैं बिना किसी डिफरेंस के या बिना किसी एडिशनल चीज़ों का, नॉर्मली आप ऐसे नॉर्मली यूज़ कर लेते हैं तो वो शब्द बन जाता है। किंतु जब शब्द वाक्य के अंग के रूप में प्रयुक्त होता है तो इसे पद कहते हैं। मीन्स अगर हमने बोला उठो तो ये एक शब्द हो गया, आओ तो ये शब्द हो गया, बट इसको एक साथ में बोलेंगे कि तुम उठ कर वहाँ बैठो, तो यहाँ पे एक एक क्या बन जाएगा, आपका पद हो जाएगा। क्लियर है, शब्द और पद क्या होते हैं। जिस तरीके से आपको बताया कि अलग सिंपल सा पूछेंगे आपको तो वो आपका क्या बन जाएगा, शब्द बन जाएगा। मतलब स्वतंत्र रूप से प्रयुक्त करेंगे तो वो शब्द हो जाएगा, बट किसी के साथ में आप उसको करेंगे तो वो तब क्या बन जाएगा, पद बन जाएगा। तो नेक्स्ट मूव करते हैं। जैसा कि हमको पता है, अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे पद। तो पद के भेद देख लेते हैं कि पद के कितने भेद होते हैं। तो जैसा कि पता है पद के पांच भेद होते हैं। एक आपका होगा संज्ञा होगा, सर्वनाम होगा, विशेषण होगा, क्रिया होगा और अव्यय होगा। इट्स मीन्स हम लोग इस टॉपिक में, इस video में क्या-क्या पढ़ेंगे, संज्ञा पढ़ेंगे, सर्वनाम पढ़ेंगे, क्रिया पढ़ेंगे, विशेषण और अव्यय के बारे में पढ़ेंगे और इसमें डिटेल नॉलेज लेंगे ताकि ये थ्योरी आपका पूरी कंप्लीट हो जाएगी।
इसके बाद जल्द से जल्द मैं आपका प्रैक्टिस सेट दूंगी। इसके साथ में भी आपको प्रैक्टिस सेट दिया हुआ है, आपके कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं प्रीवियस ईयर के, जो आप उसको लगाएंगे तो आपको एक अंदाज़ा मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसमें पद के भेद में सबसे पहले बात करते हैं संज्ञा की। तो संज्ञा यानी कि जिसको नाउन कहते हैं, संज्ञा क्या कहते हैं, नाउन कहते हैं। किसी प्राणी, वस्तु, स्थान, भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। मतलब आप नाम यूनिवर्स में कुछ भी आप ले लो, जो भी चीज़ें, इवन आप रूम में बैठे हो या आप किसी क्लासरूम में हो या आप पार्क में हो, कहीं पे भी बैठे हो, तो आप इमेजिन करोगे लिविंग और नॉन लिविंग थिंग, जितनी भी चीज़ें आप देखोगे वो सब आपकी क्या हो जाएंगी, संज्ञा हो जाएगी। उनको सबको क्या कहा जाएगा, नाउन कहेंगे हम लोग। संज्ञा ना हो तो पहचान अधूरी और भाषा का प्रयोग भी बिना संज्ञा के संभव नहीं होता। कोई भी भाषा आप पढ़ोगी उसमें कुछ ना कुछ आपको क्या रहेगा, नाउन के बारे में ही पढ़ाया जाएगा। मतलब जितनी भी आप किसी बिल्डिंग के बारे में बात करोगे वो भी आपकी नाउन है, किसी पर्सन के बारे में बात करोगे तो भी वो नाउन है, एनिमल के बारे में बात करोगे तो भी वो नाउन है। सब चीज़ें क्या है आपकी, नाउन है। आई आई होप आपको ये क्लियर हो गया कि संज्ञा क्या है। संज्ञा किसी भी नेम को कहते हैं, चाहे वो प्राणी नेम हो, चाहे किसी वस्तु हो, किसी प्लेस का नेम हो, या किसी भी प्रकार के भाव यानी कि इमोशंस हो, उनको भी क्या कहते हैं हम लोग, संज्ञा ही कहते हैं। तो अब धीरे से जानते हैं इसमें क्या होगा, संज्ञा के प्रकार। अब देखिए एक एक डिटेल के अंदर डिटेल होगा। सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा शब्द और पद क्या होते हैं, फिर हमने पढ़ा कि पद के भेद, पद के भेद हमने पढ़े पांच प्रकार के होते हैं। रिवाइज करिए, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया और अव्यय। अब हम लोग इस के अंदर क्या, पद के भेद के अंदर क्या पढ़ रहे हैं, संज्ञा पढ़ रहे हैं। तो अब संज्ञा किसी भी प्राणी, वस्तु और एनिमल, ये इन सब के नेम को क्या कहते हैं, भाव के नेम को संज्ञा कहते हैं। अब संज्ञा के प्रकार, तो इसमें भी प्रकार होता है व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, द्रव्यवाचक, समूहवाचक और भाववाचक। तो व्यक्तिवाचक को प्रॉपर नाउन कहते हैं, जातिवाचक को कॉमन नाउन कहते हैं, द्रव्यवाचक को मटेरियल नाउन कहेंगे, समूहवाचक को कलेक्टिव कहेंगे, भाववाचक को एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहेंगे। जैसा कि आपको पता है क्लियरली यहाँ पे एक एक चीज़ें आपको है। तो व्यक्तिवाचक सबसे पहले हम लोग क्या बात करते हैं, व्यक्ति यानी कि प्रॉपर नाउन, यानी कि आप किसी भी वस्तु ले लीजिए, किसी भी प्राणी का नेम ले लीजिए, किसी भी बिल्डिंग, आप प्रॉपरली अगर किसी पर्सन को बुलाओगे तो उसके नेम से बुलाओगे, जैसे महात्मा गांधी, तो वो क्या है, प्रॉपर है, आप उनको बाय नेम उनको एड्रेस कर रहे हो, तो व्यक्तिवाचक वो हो गया। आपने बोल दिया ताजमहल, तो ताजमहल के मतलब क्या है, आप ताजमहल के बारे में ही बात कर रहे हो। अगर आप किसी हिस्टोरिकल बिल्डिंग बोल दोगे या मोनूमेंट्स बोल दोगे तो उसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाए आ जाएंगी। प्रॉपर मीन्स क्या होता है, जब हम किसी भी व्यक्ति, स्थान या वस्तु का बोध कराते हैं तो उसके नेम से करते हैं, चाहे वो किसी का नेम हो, राम हो गया, जैसे किसी प्लेस या रिवर हो गया, इस तरीके से आप कुछ कभी लोगे नेम। फिर बात आती है जातिवाचक की, तो जातिवाचक में होता है कॉमन नाउन। तो मीन्स कॉमन, जब कॉमन नाउन में क्या हो जाएगा, जो संज्ञा किसी जाति का बोध कराए। कैसे, जैसे कोई रिवर, तो रिवर तो बहुत सारी हैं, माउंटेन पर्वत तो बहुत सारे पर्वत हैं, अगर लड़का तो बहुत सारे हैं, लड़कियां तो बहुत सारे हैं। इस तरीके से क्या हो जाएगा, जातिवाचक यानी कि कॉमन हो जाएगा। जैसे टीचर ले लिया आपने, शिक्षक, तो उसमें शिक्षक शिक्षिका मतलब टीचर में दोनों आ जाएंगे, डॉक्टर में भी दोनों आ जाएंगे, तो ये सब चीज़ें क्या है, कॉमन है। इसके बाद बात करते हैं मटेरियल यानी कि द्रव्यवाचक। तो मटेरियल नाउन वो नाउन्स होते हैं जब हम पूछें कोई वस्तु किस चीज़ की बनी हुई है, ठीक है, जैसे वाटर हो गया, गोल्ड हो गया, तांबा हो गया, लोहा हो गया, घी, तेल, पानी और ये सब चीज़ें, ऑक्सीजन, ये सब चीज़ें क्या हो गई, ये सब मटेरियल में है। कोई सॉलिड है, कोई लिक्विड है या फिर कोई गैस है। समूहवाचक का जैसे ही पता चल रहा है कलेक्टिव यानी कि collection of things, collection of noun. Noun means किसी भी नेम को, चाहे वो प्राणी, वस्तु और एनिमल या किसी का भी हो, भाव या किसी भी इमोशन का हो, पर वो कैसा होना चाहिए, कलेक्टिव होना चाहिए, कलेक्शन होना चाहिए, मतलब उसमें समूह का ज्ञान हो रहा हो तो वो क्या हो जाएगा। जैसे एक वर्ग आप ले लो, टीम, तो टीम में बहुत सारे लोग होते हैं, सभा, उसमें भी बहुत सारे होते हैं, फिर आता है समिति, फिर है आयोग, परिवार, इसमें क्या है, पुलिस, यहाँ पे एक की बात नहीं होती, पुलिस यानी कि बहुत सारी, सेना तो आर्मी वो भी बहुत सारी हो गई, तो ये क्या आ गया, भाववाचक। अब बात करते हैं भाववाचक। भाव मीन्स होता है एब्स्ट्रैक्ट। भाव, भाव को ना हम देख सकते हैं ना हम सुन सकते हैं, सिर्फ हम उसको फील कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, सिर्फ उसको हम फील कर सकते हैं। तो वो हमारे इमोशंस क्या होते हैं, फीलिंग होता है हमारा। तो क्या क्या हो सकती है, वो किसी गुण को बता दे या किसी दशा को बता दे तो उसे क्या हो जाएगा, शब्द भाववाचक संज्ञा हो जाएगा। जैसे क्रोध, मिठास, ठीक है, कालिमा, इस तरीके से क्या हो जाएगा, ये भाववाचक हो जाएंगे। आई होप आपको ये क्लियरली समझ में आ गया कि संज्ञा और संज्ञा के प्रकार। नेक्स्ट मूव करते हैं हम लोग जेंडर। जेंडर मीन्स होता है लिंग। शब्द के जिस रूप से यह जाना जाए कि वर्णित वस्तु या व्यक्ति पुरुष जाति का है या स्त्री जाति के जाति का है तो उसे इस, तो उसे लिंग कहते हैं। और ये लिंग कितने प्रकार के हैं, दो प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका स्त्रीलिंग, दूसरा होता है पुल्लिंग। स्त्रीलिंग वो शब्द होते हैं जो किसी भी वस्तु या किसी भी व्यक्ति के स्त्री होने का बोध करें कि हम वो एक स्त्री है तो स्त्रीलिंग हो जाएगा। जैसे किसी पर्सन में ले लो आप, कैसे, तो आप कैसे लोगे, आपका हो गया गाय, बकरी और लड़की, माता, ये सब क्या हो गया, स्त्रीलिंग। अगर आप नॉन लिविंग में थिंग में लो, जैसे कुर्सी हो गई, ठीक है, तो कुर्सी क्या हो जाएगी आपकी, स्त्रीलिंग हो जाएगी। दरवाज़ा आपका क्या हो जाएगा, पुल्लिंग में आ जाएगा। तो पुल्लिंग वे शब्द होते हैं जो किसी वस्तु या व्यक्ति के पुरुष जाति होने का बोध कराते हैं, तो वो क्या होता है, पुल्लिंग होता है। ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे आप लिविंग थिंग्स के ही बारे में बात करो, आप यहाँ पे नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में बात कर सकते हो, जैसे मेज, गुलदस्ता, खड़ा, ये सब चीज़ें क्या हो जाएंगी आपकी, पुल्लिंग हो जाएंगी। मतलब ये आपको ऐसे पता चल जाएगा कि हाँ ये पुरुष जाति का बोध करा रहे हैं। लिंग ये भी आपका बहुत ईजी है। चलिए अब देखते हैं वचन, जिन्हें नंबर कहते हैं। विकारी शब्दों के जिस रूप से उनकी संख्या का एक या अनेक बोध हो, यानी कि हमको ये पता चले कि वो वस्तु या कोई व्यक्ति एक है या अनेक है, तो उसको क्या कहेंगे, तब उसे वचन कहेंगे। क्या कहेंगे उसे, वचन कहेंगे। और अब ये वचन कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, एक होता है एक वचन, दूसरा होता है बहुवचन। अब ये वो वचन प्रॉमिस वाला वचन नहीं है, यहाँ पे क्या है, नंबर्स है, हम वहाँ पे उनकी संख्या के बारे में बात करेंगे। अब एक वचन को सिंगुलर नंबर्स कहते हैं और बहुवचन को प्लूरल नंबर कहते हैं, ठीक है। आपका एक वचन में क्या हो जाता है, जब हम किसी भी एक चीज़ के बारे में बात कर रहे होते हैं वो एक होता है, एक वचन बताता है। और बहुवचन जिसमें हम दो या दो से अधिक चीज़ों के बारे में बात कर रहे होते हैं तो वो क्या कहलाता है, बहुवचन। एक वचन का जैसे एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे आपने लिया कुत्ता, ठीक है, और इसी को बहुवचन में रखेंगे तो क्या हो जाएगा, कुत्ते। रखेंगे घोड़ा तो बहुवचन में क्या हो जाएगा, घोड़े। लड़का तो बहुवचन में क्या बन जाएगा, लड़के बन जाएगा। I hope आपको ये क्लियरली समझ में आ रहा था। अब बात करते हैं हम लोग कारक की। तो कारक इंग्लिश में होता है केसेस और हिंदी में होता है कारक। संज्ञा सर्वनाम का वाक्य के पदों से जो संबंध होता है, मीन्स संज्ञा और सर्वनाम एक सेंटेंस में अगर हम लिखते हैं तो उन दोनों के बीच में जो आपका क्या बनेगा, तो आपका क्या बनेगा, वो बताएगा कि उनके बीच में कारक बताएगा कि क्या संबंध है दोनों के बीच में। तो जैसे एक एग्जांपल लेते हैं तब ज़्यादा क्लियर होगा। एग्जाम्पल क्या है, राम ने रावण को बाण से मारा। क्या है, राम ने रावण को बाण से मारा। तो राम क्या है, संज्ञा। तो राम ने, राम का क्या हो गया, राम ने, फिर क्या किया, किसको, रावण को, फिर बाण से। तो इन चीज इनमें क्या हो जाएगा, तीनों चीज़ में हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि ने, को और से, ये यही हमारे क्या होते हैं, इन्हीं को कारक कहते हैं। इन्हीं को क्या कहते हैं, कारक कहते हैं। तो इस वाक्य में अगर जो राम है वो क्या है, उसने क्या किया, मारा, एक क्रिया किया, ठीक है, तो क्या है, करता है। और रावण क्या है, रावण का, रावण को मार दिया, तो कर्म हो गया। यहाँ पे क्रिया क्या हो गई? कर्म हो गई। राम कर रहा है और क्या कर रहा है? कर्म कर रहा है, रावण को मार रहा है, ठीक है। और किससे मार रहा है? वाण से। तो वो संपन्न की गई है क्रिया। तो जो वाण है वो क्रिया का साधन होने के कारण है, मतलब किस कारण से या किस चीज़ से, तो बाण से। किससे? बाण से। तो ये आपका क्या हो जाएगा? कारक हो जाएंगे। तो अब देखते हैं कारक कितने प्रकार के होते हैं। तो कारक यहाँ पे आठ प्रकार के होते हैं। कौन कौन से, कैसे होते हैं? जैसे कर्ता ने, कर्ता मतलब जो काम करता है वो कर्ता। जैसे वहाँ पे क्या था, कर्ता कौन था? राम था, ठीक है। कर्ता ने कर्म को, मतलब राम, राम ने किसको? रावण को। तो कर्म क्या था? रावण को मार रहा था। कर्म को कर्ण से, किसके द्वारा मारा था? बाण से मारा था। तो कर्ता ने कर्म को कर्ण से, किसके द्वारा? बाण से, ठीक है, क्या किया? मारा था। संप्रदान मतलब के लिए, किस वजह से। अपदान उसका होगा अपदान यानी कि से, क्या होगा आपका? अपदान से, से जहाँ पे अलगाव हो वहाँ ध्रुव या स्थिर में अपदान होता है। अलगाव मतलब अलग हो, किसी के हम कारण हो, तुलना हो, भिन्नता हो, ठीक है, या आरंभ हो, तो यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे? अपदान यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा संबंध, यानी कि वो सर्वनाम और संज्ञा के बीच का संबंध, यानी कि राम का रावण से या राम का सीता से या सीता की राम से, इस तरीके से क्या होगा? रिलेशन बताएगा। तो संबंध क्या बताएगा? का की के या रा री रे या ना नी ने। अधिकरण में पर, अधिकरण का मीन्स क्या होता है? जो क्रिया के आधार पर, यानी कि स्थान, समय, अवसर आदि का बोध कराएं, उन्हें अधिकरण कहते हैं, यानी कि लोकेटिव कहते हैं। संबोधन मीन्स होता है आपका वोकेटिव। संबोधन मीन्स होता है जब हम किसी को संबोधन कर रहे होते हैं, किसी के बारे में हम उसको पुकार रहे होते हैं, तो वहाँ पे संबोधित किया जाता है, ए सुनो हे राम, अरे ओ, ऐसे करके। तो ये आपके क्या हो जाते हैं? कर्ता, आपके आपके सारे ये आठ भेद हो गए। नेक्स्ट देखेंगे, अब यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे सर्वनाम के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे? सर्वनाम। सर्वनाम मतलब जिसको प्रोनाउन कहते हैं। संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त किए जाने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, तुम्हारा, तुम, हम, यहाँ, वहाँ, ये सब क्या हो जाते हैं? आपके सर्वनाम हो जाते हैं। तो संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है वो शब्द क्या कहलाते हैं? सर्वनाम कहलाते हैं। तो अब चलिए देखते हैं हम लोग वन बाय वन करके कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं। ये भी जान लेते हैं सर्वनाम के भेद कितने होते हैं। सर्वनाम के छह भेद होते हैं। एक होता है पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। तो अब चलिए एक एक करके हम लोग जानते हैं इनके बारे में डिटेल में कि जो पुरुषवाचक सर्वनाम होता है वो क्या होते हैं। तो पुरुषवाचक सर्वनाम को क्या कहते हैं? पुरुषवाचक सर्वनाम को कहते हैं पर्सनल नाउन।
पुरुषवाचक सर्वनाम को क्या कहते हैं? पर्सनल प्रोनाउन कहते हैं। जो पुरुषों यानी कि पुरुष या स्त्री के नाम के बदले आते हैं उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। यानी कि हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, किसी का पर्सन का, किसी पर्सन स्त्री हो या पुरुष हो, उनकी जगह पे जो वर्ड यूज़ करेंगे वो पुरुषवाचक हो जाएंगे, पर्सनल हो जाएंगे। इसमें भी तीन प्रकार के होते हैं, इसमें भी क्या होगा, तीन होगा। एक उत्तम पुरुष होगा, मध्यम पुरुष होगा और अन्य पुरुष होगा। इंग्लिश में क्या हो जाएगा, फर्स्ट पर्सन हो जाएगा, सेकंड पर्सन हो जाएगा और थर्ड पर्सन हो जाएगा। तो कैसे जानेंगे, फर्स्ट पर्सन हो जाएगा आई, ठीक है, मतलब मैं, और फर्स्ट पर्सन क्या हो जाएगा, वी, यानी कि जिसमें हम बात करेंगे अपने बारे में तो आई और वी हो गया। सेकंड, आप जैसे आप खड़े हो, ठीक है, आप अपने बारे में बता रहे हो तो आप फर्स्ट पर्सन हो, यानी कि आप उत्तम पुरुष हो, पर आपके सामने आपका फ्रेंड आ गया है तो आप उससे बात करोगे तो वो क्या हो जाएगा, वो दूसरा हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, मध्यम पुरुष हो जाएगा, दूसरा व्यक्ति। पर जब आप दोनों आपस में बात कर रहे होगे किसी तीसरे पर्सन के बारे में तो जो थर्ड पर्सन होगा वो क्या हो जाएगा, अन्य पुरुष हो जाएगा, तो वही क्या हो जाएगा, थर्ड पुरुष हो जाएगा। तो इसको एक बार फिर से जानते हैं, किस तरीके से जानते हैं, डिटेल में जान के आपको बताते हैं। देख लेते हैं यहाँ पे, जैसे आप ये हो, ठीक है, आप ये खड़े हो, आप बात कर रहे हो तो क्या बोलोगे, मैं या फिर हम। फिर आपके साथ में एक और फ्रेंड आ गया, आप दोनों आपस में बात कर रहे हो तो ये आप ये फर्स्ट पर्सन है यानी कि उत्तम, और ये क्या है, सेकंड है। पर जब आप दोनों आपस में बात कर रहे हो तो बात करते समय अब आप क्या करोगे, एक यहाँ पे दूसरा पर्सन खड़ा है, आप उसके बारे में बात कर रहे हो पर उसको नहीं पता है, तब इस केस में ये अन्य पुरुष हो जाएगा या आपका क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा, या तो अन्य पुरुष हो जाएगा या तो क्या हो जाएगा, थर्ड पुरुष होगा। आई होप आपको क्लियर हो गया। अब चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारा निश्चयवाचक यानी कि डेमोनेस्ट्रेटिव। निश्चय मीन्स क्या होता है, डेमोनेस्ट्रेटिव। निकट या दूर के व्यक्ति या वस्तुओं का निश्चयात्मक संकेत जिन शब्दों से होता है। देखो जब हम क्या करते हैं, किसी भी थिंग को, किसी भी चीज़ को हम पॉइंट आउट करते हैं और तब हम बताते हैं कि ये देखो वो देखो। निश्चयवाचक यानी कि दूर रखी हुई या पास रखी हुई चीज़ों को हम संकेत करके बताते हैं, वो डेमोन्स्ट्रेटिव हो जाते हैं। जैसे ये, यह, वह, ये, वे। इंग्लिश में क्या होता है, this, that, these, those. Next है आपका अनिश्चयवाचक यानी कि इनडेफिनाइट। इनडेफिनाइट मीन्स होगा जहाँ पे आपको कोई भी निश्चित नहीं हो, मतलब आपको नहीं पता है कि ऐसे सर्वनाम का यूज़ करेंगे जहाँ पे आपको नहीं पता है कितना, जैसे कोई, कुछ, कितना, तो ये सब चीज़ें क्या हो गया, अनिश्चय हो गया। आप ना नेम से रिलेट करिए, नेम से अगर रिलेट करेंगे तो आप अच्छे से ईजिली, आपको लर्न नहीं करना पड़ेगा, आप उसको समझ जाएंगे। बट अगर आप उसके नेम से उसको पढ़ना चाहेंगे, मतलब उसको याद करना चाहेंगे डेफिनेशन से, तो नहीं होगा। अगर नेम से रिलेट करेंगे तो आपको ईजिली समझ आएगा। नेक्स्ट है आपका संबंध। संबंध मतलब क्या है, रिलेटिव, जो रिलेशन बता रहा हो। रिलेशन बताएगा तो किस बारे में, जिस सर्वनाम से किसी दूसरे सर्वनाम से संबंध स्थापित किया जाए तो उसे संबंधवाचक और क्या कहते हैं, रिलेटिव प्रोनाउन कहते हैं। जैसे जो सो, जो करेगा सो पाएगा, जो आया है सो जाएगा, मतलब ये क्या है, एक का दूसरे से रिलेशन है। नेक्स्ट है प्रश्नवाचक सर्वनाम, इंटेरोगेटिव प्रोनाउन जिसको कहते हैं, ये तो बहुत आराम से पता है। जब हम क्या करते हैं, क्वेश्चन करते हैं, यानी कि प्रश्न करने के लिए प्रयुक्त होने वाले जो सर्वनाम होते हैं उन्हीं को क्या कहते हैं, सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कौन आया था, वह क्या कहा रहा था, दूध में क्या गिर पड़ा, तो ये सब चीज़ें आपके क्या हो गई, प्रश्नवाचक। अब निजवाचक मीन्स होता है रिफ्लेक्सिव। निज मतलब अपना, मतलब निजवाचक रिफ्लेक्सिव। निजवाचक सर्वनाम में क्या होगा, जैसे कि आप, यहाँ अपने आप, आपका मतलब क्या, अपने आप, स्वतः, स्वयं या खुद के लिए प्रयुक्त सर्वनाम है। जैसे यह कार्य मैं आप ही कर लूँगा, मतलब ये काम अपने ही आप कर लूँगी। तुम जाकर तुम्हारे लिए पानी ले आओ, तो मतलब क्या है, रिफ्लेक्सिव, तुम्हारा तुम्ही को, हमारा हम ही को, उसका उसी को, ये आपका क्या हो जाएगा, निजवाचक हो जाएगा। आई आई होप आपको ये क्लियरली समझ में आ जाता है। तो चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं विशेषण। तो हम लोग देखते हैं विशेषण क्या है, तो विशेषण के बारे में जानते हैं। विशेषण संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं। क्या कहते हैं, जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। और जो शब्द विशेषता बताते हैं, मतलब कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो विशेषण बता रहे हो, विशेषता बता रहे हो, उन्हें विशेषण कहेंगे। पर जिसकी विशेषता बताई जाती है उसे क्या कहते हैं, विशेष कहते हैं। अब यहाँ पे देखो एक एग्जाम्पल है, मोटा लड़का हंस रहा है। मोटा लड़का क्या कर रहा है, हंस रहा है, तो मोटा क्या हो जाएगा, मोटा विशेषण हो जाएगा। अब मोटा कौन है, लड़का है ना, तो लड़का क्या हो जाएगा, विशेष्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा, विशेष हो जाएगा। आई होप आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा, आ गया है। तो चलिए देखते हैं विशेषण के कितने भेद होते हैं। विशेषण के भी आपके चार भेद हैं, और भी होते हैं, बट मोस्टली जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो हम आपको बता देते हैं। सर्वनामिक विशेषण यानी कि डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, गुणवाचक यानी कि एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी, संख्यावाचक और विशेषण यानी कि एडजेक्टिव ऑफ नंबर, परिणाम बोधक विशेषण यानी कि एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी।
तो अगर हम लोग देखेंगे सर्वनामिक विशेषण क्या होते हैं, तो सर्वनामिक विशेषण को डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव कहते हैं। विशेषण के रूप में प्रयुक्त होने वाले सर्वनाम को क्या बोलते हैं? सर्वनामिक विशेषण बोलते हैं। जैसे यह मेरा घर है, तो यह क्या है? तो यह एक सर्वनाम है। वह किताब फटी है, तो वह क्या है? आपकी एक सर्वनामिक हो गया। कैसा घर चाहिए, तो कैसा भी क्या हो गया? एक सर्वनामिक हो गया। अब बात करते हैं गुणवाचक यानी कि एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी की। क्वालिटी कैसा है? नया है, पुराना है, काला है, गोरा है, है, कठिन है, चौकोर है, तिकोना है, मोटा है, पतला है। ये हमको क्या बताएगा? क्वालिटी बताएगा कि वो कितनी क्वालिटी है। संख्या विशेषण में क्या बताएगा हमको? नंबर बताएगा। विशेषता तो बताएगा, उसकी विशेषता पर किसमें बताएगा? नंबर में। जैसे मैंने दस अंक से मैं जीता, मैं जीता तो एक ये हो गया ना, पर कितने अंकों से? दस अंक से वो जीत गया। जैसे दस लड़के, बीस आदमी, पचास रुपये, तो यहाँ पे क्या बताया जाएगा? नंबर बताया जाएगा। परिणाम बोधक में क्या होगा? आपको क्वांटिटी बताई जाएगी। क्वांटिटी मतलब क्या हो जाएगा? कितने में, क्या हो जाएगा? कितने में, कि आपकी क्या कौन थोड़ा है, ज़्यादा है, ठीक है, दस किलो है, पाँच क्विंटल है, इस तरीके से अगर बताया जाएगा तो वो आपका क्या हो जाएगा? विशेषण होगा। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ रहा है। तो चलिए स्टार्ट कर, आपका थोड़ा सा ही और रह गया है वो भी कंप्लीट कर लेते हैं आज के लिए, ताकि एक ही video में ही आपका पूरा फिनिश्ड हो जाए। नेक्स्ट है हमारा क्रिया। क्रिया के बारे में जानेंगे, जिसे वर्ब कहते हैं, यानी कि क्या होता है? एक्शन वर्ड होता है। क्या होता है? क्रिया को ही बोलते हैं एक्शन वर्ब। जिस शब्द से किसी कार्य का होना या करना समझा जाए उसे एक क्रिया कहते हैं। मतलब जहां हमें ये समझ में आए कि कोई कार्य हो रहा है या किसी कार्य को किया जा रहा है तो वो क्या होता है आपका? क्रिया होती है, वर्ब होता है। जैसे खाना, पीना, हंसना, रोना, उठना, गाना, जाना, रहना, ये सब चीज़ें क्या हैं आपकी वर्ब है। यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है? काम हो रहा है या हो रहा है। जैसे बारिश हुई, बारिश कोई करता तो नहीं, बारिश तो अपने आप होती है ना, तो बारिश का होना होता है और बाकी जो कार्य किए जाते हैं। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं और धातु के क्रियापद का निर्माण तो पद होता है। यानी कि क्रिया किससे बनती है? धातु से बनती है। धातु जैसे लड़ना, तो लड़ना से लड़, लड़ से क्या बना? लड़ना बना, ठीक है। रहना, रहना एक क्रिया है ना, तो रह से क्या बना? रहना पड़ा। जाना मतलब जा से क्या बना? जाना बना। तो ये चीज़ें क्या होती हैं आपकी? धातु रूप होती हैं। धातु रूप मतलब जो क्या करती हैं, किसी भी क्रिया यानी कि क्रिया का क्या करती हैं, शब्द को बनाती हैं। जैसे सो से ना, तो सोना, तो उसका क्या हो जाएगा? सुलाना हो जाएगा, सुलवाना हो जाएगा। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इन धातु से इनको हम और बना सकते हैं जोड़कर। अब इसके बाद में हम लोग देखेंगे तो ये जो क्रिया है वो भी दो प्रकार की होती है, एक सकर्मक क्रिया होगी, दूसरी क्या होगी, अकर्मक क्रिया होगी। सकर्मक वो क्रिया होती है जिसमें कर्म हो, ठीक है। सकर्मक में क्या है, जिस क्रिया के साथ कर्म हो या कर्म की संभावना हो, यानी कि काम करने की संभावना हो, तो वो सकर्मक क्रिया होगी। जैसे राम फल खाता है, सीता गीत गाती है, सोहन पढ़ता है, या मैं जाता हूँ, तो ये सब चीज़ें क्या है, यहाँ पे कर्म हो रहा है। और इंट्रांजिटिव यानी कि अकर्मक क्रिया में क्या बात होगी, अकर्मक क्रिया के साथ कर्म नहीं होता है तथा हमें ये भी फल नहीं पता चलता है कि जो फल है वो कर्ता पर पड़ता है कि नहीं, यानी कि काम होता है कि नहीं। जैसे राधा रोती है तो कर्म का भाव है, ठीक है, इसमें रोती है क्रिया का फल है, पर राधा पर पड़ता है ये तो ज़रूरी नहीं है ना। मोहन हंसता है, कर्म का अभाव है कि क्या कर्म हो रहा है कैसे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगी, आपको यहाँ पे समझ नहीं आएगा कि जैसे उसमें लिखा ना राम फल खाता है, तो राधा रोती पर क्यों रोती है, इसका कोई नहीं है। तो आपको अगर पहचानेंगे कैसे, तो सकर्मक और अकर्मक क्रियाओं की पहचान के लिए आप क्या और किसको लगा सकते हैं। जैसे ही पूछेंगे कि क्या करता है, क्या खाता है, क्या बोलता है, तो आपको समझ में आ जाएगा आंसर, ठीक है। अगर क्वेश्चन में पूछ लें राधा रोती है तो राधा क्यों रोती है, तो आप क्यों पता चलेगा ना, तब कर्म आपको यहाँ पे पता चलेगा। इसी तरीके से बहुत सारी क्रिया होती है, हेल्पिंग क्रिया होती है आपकी, पूर्वकालिक क्रिया होती है, इस तरीके से। चलिए आगे मूव करते हैं। अब पढ़ते हैं काल के बारे में। काल मतलब टेंस जिनको कहते हैं, ये सभी जानते हैं। वर्तमान यानी कि प्रेजेंट टेंस, भूतकाल यानी कि पास्ट टेंस और भविष्यकाल यानी कि फ्यूचर टेंस। इसमें क्या है आपका कि वर्तमान काल जो काम हम लोग अभी कर रहे हैं तो वो सब चीज़ें क्या है, प्रेजेंट है। भूत मतलब जो पहले हो चुका है, भूत मतलब क्या है, जो कल हो चुका था या उससे पहले का जो हम हिस्ट्री बोलते हैं जिसको, वो भूतकाल होती है। भविष्य मतलब आने वाला, जो हमारा क्या है, आने वाला। इसमें ही हम क्या पढ़ेंगे, क्रियाएं पढ़ेंगे बहुत अच्छी तरीके से कि किस तरीके से क्रियाओं का यूज़ होता है। जैसे प्रेजेंट में मैं काम कर रहा हूँ, भूतकाल में मैं काम कर चुका हूँ, और भविष्य में क्या हो जाएगा, मैं काम करूँगा। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे क्या है, हमारे अवयव हैं। नेक्स्ट अवयव क्या है, ऐसे शब्द जिसमें लिंग, वचन, पुरुष आदि के कारण कोई विकार नहीं आता है। मतलब एक ऐसा शब्द जिसके हम चाहे लिंग चेंज करते हैं, चाहे हम उसके वचन चेंज कर दें, पर उस शब्द पे कोई भी अब नहीं पड़ेगा, कोई भी असर नहीं पड़ेगा, वो अवयव कहलाते हैं। जैसे आज, कब, आज राहुल आया था, या बोल दे आज रीमा आई थी। तो यहाँ पे क्या है, आज हमने बोला तो क्या किसी पे फर्क पड़ा, नहीं पड़ा ना। कब, किधर, किंतु, परंतु, क्यों, जब, तब और आदि, ये सब चीज़ें हम यूज़ करते हैं, वो क्या कहलाते हैं, हमारे अवयव कहलाते हैं। तो इनका यूज़ कैसे कैसे हो सकता है, क्रिया विशेषण में होगा, संबंध बोधक में होगा और समुच्चय बोधक में होगा। आई होप आपको इस सेक्शन बहुत अच्छे से समझ में आया है। तो चलिए कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस कर लेते हैं, MCQ कर लेते हैं, प्रीवियस ईयर के हैं जो आपके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे आपके लिए।
चलिए देखते हैं एमसीक्यू वस्तुनिष्ठ प्रश्न। पहला क्वेश्चन है, वस्तु, स्थान, भाव या विचार के बोधक शब्द को क्या कहते हैं? जो इन सब चीज़ का बोध कराते हैं उन शब्द को क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं, विशेषण कहते हैं और या फिर विशेषण कहते हैं आपका, या आप विशेषण कहते हैं या विशेष्य कहते हैं। दूसरा यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा? विशेष्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? विशेष। तो सही आंसर हमारा यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो सही आंसर हम लोगों का क्या हो जाएगा? संज्ञा। क्या हो जाएगा? संज्ञा। वस्तु, स्थान, भाव या विचार के बोध बोधक शब्दों को क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के कितने भेद होते हैं? तो यहाँ पे आपको बताना है संज्ञा के कितने भेद होते हैं। तीन होते हैं, चार होते हैं, पांच होते हैं, छह होते हैं। तो हम लोगों ने देखा है व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के कितने भेद होते हैं? संज्ञा के तीन भेद होते हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? थ्री होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर है थर्ड, भारतीय शब्द का बहुवचन क्या होगा? तो यहाँ से आप देखकर बताइए कि जो भारतीय शब्द है उसका हाँ, बहुवचन क्या है? भारतीयों, तियों या भारतीयों होगा या भारतीयों होगा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर आप बताएंगे तो इसका आंसर सही आंसर क्या होगा? भारतीयों। सही आंसर क्या होगा? भारतीयों होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा कहता है सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या है? क्या है सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग? सूर्याणी है, सूर्या है, सूर्याई है या सूर्यो है। तो आप आंसर यहाँ पे हमें बताएंगे कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सूर्या। क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? सूर्या हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, निम्नलिखित शब्दों में से एक शब्द पुल्लिंग है उसे बताइए। यहाँ से आप देखिए कि कौन सा शब्द पुल्लिंग है। बुढ़ापा, जड़ता, घटना, दया। कौन सा शब्द पुल्लिंग है ये आप बताइए। तो यहाँ पे पुल्लिंग शब्द कौन सा होगा? बुढ़ापा। कौन सा होगा? बुढ़ापा। ये क्या बता रहा है कि पुल्लिंग शब्द है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं। क्या है यहाँ पे पूछा जा रहा है? वृक्ष से पत्ते, वृक्ष से क्या हो गया? वृक्ष से पत्ते गिरते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना है इस बात में कारक का चिन्ह क्या है। तो यहाँ पे से आया तो से कौन सा है? कर्म, करण, अपदान, अधिकरण। हम लोगों ने क्या पढ़ा था? कर्ता ने कर्म को करण से अपदान के लिए। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा? करण से। क्या करण मतलब क्या है? नहीं, करण मतलब होता है किसके द्वारा? अपदान से। क्या होगा? अपदान से। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा? अपदान होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर क्या है हमारा? सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन है, कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? यहाँ पे आपको बताना है कि जातिवाचक संज्ञा नहीं है इसमें। तो जवान जातिवाचक है, बालक ये भी, सुंदर मनुष्य। तो इसका सही आंसर आप हमें देख के बताएंगे कौन सा नहीं है। तो क्या नहीं है? सुंदर, क्योंकि ये क्या है? ये भाववाचक है। सुंदर क्या है? भाववाचक है। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन एट्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट्थ है हमारा, व्याकरण की दृष्टि से प्रेम शब्द कैसा है? अगर व्याकरण के उस पर देखें तो वो प्रेम शब्द है, उसको हम क्या लेंगे? वो भाववाचक है, संज्ञा विशेषण है, क्रिया है या अवयव है? तो जैसा कि आपको पता है वो कैसा है, प्रेम एक भाववाचक है। ना हम उसको देख सकते हैं, ना हम उसको सुन सकते हैं, समझ सकते हैं, बस उसको हम फील कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है हमारा नाइन्थ है, किस वाक्य में क्रिया सामान्य भूतकाल में है? यहाँ पे आपको बताना है कि वो सामान्य भूतकाल में है, कौन सी क्रिया है आपका, ये देख के बताना है। उसने पुस्तक पढ़ी, सामान्य मतलब सरल पास्ट में, ओ सॉरी सिंपल पास्ट में। उसने पुस्तक पढ़ी है, अब है आ गया तो ये तो आपका वर्तमान में पहुंच गया। उसने पुस्तक पढ़ी थी या उसने पढ़ी पुस्तक पढ़ी होगी, ठीक है, तो पढ़ी होगी। तो अगर सिंपल में पूछ रहा है तो आपका सिंपल वाला कौन सा हो जाएगा? उसने पुस्तक पढ़ी, यानी कि अभी अभी उसने पुस्तक पढ़ी, तो ये आपका सिंपल प्रेजेंट हो जाएगा। आज के लिए ये लास्ट क्वेश्चन है हमारा, अविकारी शब्द होता है। अविकारी शब्द कौन से शब्द को अविकारी शब्द कहते हैं? यहाँ पे आप हमें देखकर बताइए। संज्ञा सबको अविकारी शब्द कहते हैं, सर्वनाम को अविकारी बोलते हैं, या विशेषण को अविकारी बोलते हैं, या अवयव को बोलते हैं। तो इसका सही आंसर है अवयव। अवयव को अविकारी शब्द बोलते हैं। और इन शब्द को कौन सा शब्द बोलते हैं? इन शब्द को, इन शब्द को हम लोग विकारी शब्द बोलते हैं। कौन सा बोलते हैं? विकारी शब्द बोलते हैं। आई होप आपको ये सेशन बहुत अच्छे से समझ में आ गया हो। तो अगर ज़रा सा भी आपको ये इम्पैक्टफुल लगा हो और आपके लिए हेल्पफुल है, समझ में आया हो, तो please like, share and subscribe. Thanks for watching. Have a good night.